स्टार भारत पर टेलीकास्ट होने वाला टीवी सीरियल woh toh hai albela के आज रात के एपिसोड की शुरुआत में दिखाया जाएगा कि Kanha बेबी की जगह पर जाता है, लेकिन वहाँ पर उसे कुछ नहीं मिलता। वो इंक्वायर करता है कि यहाँ पर एक औरत रहती थी एक बच्चे के साथ, तभी उसे वॉचमैन से पता चलता है कि वो तो रातों रात यहाँ से गायब हो गए। तभी यश कॉल करता है Kanha को और वो कहता है कि मुझे कुछ मिला है। Kanha कहता है कि नहीं, वो लोग यहाँ नहीं हैं, जैसा कि हमने सोचा था कि बच्चा और उस औरत के साथ में यहाँ होगा जो कि Sayuri से रिलेटेड है। Kanha कहता है कि हाँ, मैं श्योर हूँ कि वो यहाँ पर नहीं है, लेकिन वो सांची नहीं है, वो मेरी Sayuri ही है। यश उसकी बात समझता है और कहता है कि ठीक है, तो हम सच का पता लगाएंगे। Vikrant तभी कॉल करता है फरीबा को, जो कहती है कि अब मैं बहुत ज़्यादा बूढ़ी हूँ इस बच्चे की देखभाल के लिए, मैं इसे अब और नहीं संभाल सकती, इसीलिए तुम्हें किसी और को ढूंढना होगा। Vikrant कहता है कि बस कुछ दिनों की और बात है, उसके बाद एक बार Sayuri से मेरी शादी हो गई तो उसके बाद मैं बेबी को आपसे ले जाऊंगा, और फ़ोन काट देता है। वो देखता है कि Sayuri कुकू का ख्याल रख रही है और कह रही है कि फाइनली मैं बहुत ज़्यादा अच्छा फील कर रहा हूँ कि तुमने कुकू को एज अ फैमिली एक्सेप्ट कर लिया। Sayuri उससे कहती है कि कोई बात नहीं, अब तुम टेंशन छोड़ दो, और हाँ, Kanha के बारे में तुमने बताया नहीं कि जो कुछ तुम कहना चाहते थे वो सब क्या था, और हम लोग शादी तो कर रहे हैं ना। तभी यहाँ पर Vikrant बहुत खुश होता है और वो कहता है कि हाँ, शादी के बारे में तुम बताओ ना, मुझे अब किसी और की टेंशन है ना Kanha की कोई टेंशन चाहिए। तभी Sayuri कहती है कि सुनो, मैंने उसको वार्न करा है, लेकिन मैं तुमसे भी ये कहना चाहूँगी कि किसी भी ऐसे काम में मत पड़ो जिसमें तुम्हें ही प्रॉब्लम हो। तभी वो उससे कहती है लेकिन Vikrant ने ऑलरेडी मिट्ठू के पास तो पहुँच चुका है ना। इस बात को और ज़्यादा एग्जैजरेट होता है। तभी वो कहता है Vikrant कि हाँ, ये जो तुम्हारा पुराना पति है ना, ये मेरा सर दर्द बन चुका है, तुम्हें पता है वो ढूंढते ढूंढते मिट्ठू तक पहुंच गया था। ये सुनकर Sayuri काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाती है और Vikrant ये कहता है कि हाँ, इसीलिए मैंने मिट्ठू की लोकेशन को वहाँ से चेंज कर दिया। Sayuri अपसेट हो जाती है कि इतना सारा जो एफर्ट था मिट्ठू की लोकेशन को ढूंढने का, वो सब कुछ बर्बाद हो गया। सरोज यहाँ पर Kanha को चिल्लाती है परफॉर्मेंस को बीच में छोड़कर जाने के लिए। वो कहती है कि ऐसा कुछ नहीं था कि बहुत बड़ा सीन हो गया, लेकिन तुमने सब कुछ ख़राब कर दिया। Kanha कहता है कि दरअसल मुझे कुछ बहुत ज़्यादा अर्जेंट काम आ गया था, इसलिए मुझे जाना पड़ा, मैं नकुल से माफ़ी मांगूंगा। वो नकुल के रूम में जाता है, उससे माफ़ी मांगता है, लेकिन रश्मि उसे रोक देती है। वो कहती है नकुल बहुत ज़्यादा गुस्सा है अभी, और तुम अगर उससे मिलोगे तो उसका गुस्सा और बढ़ेगा। Kanha कहता है कि कोई बात नहीं, मैं उससे सॉरी मांगूंगा, लेकिन रश्मि ऐसे एक्ट करती है जैसे नकुल बहुत ज़्यादा कुछ कर देगा गुस्से में, और इसीलिए वो कहती है कि मुझे तो इस बात के लिए बुरा भी बहुत लग रहा है। Kanha उससे कहता है कि क्या रश्मि ने बताया कि तुम्हें अपना हाथ उठाना है हवा में, लेकिन बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहा हूँ मैं, और वो रश्मि पर अटैक करने ही वाला होता है, लेकिन किसी तरीके से वो अपने आप को रोक लेता है और वो कुछ नहीं कहता। Kanha बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाता है और वो सोचता है कि अब क्या करे वो ऐसा जिससे नकुल को रश्मि भड़काना बंद कर दे, क्योंकि हमेशा वो ऐसा ही करती है। और वो खुश हो जाती है कि अब एक बार जब मैंने इन दोनों की बॉन्डिंग को स्पॉइल करना शुरू कर दिया है तो आगे भी इन दोनों को मैं कभी मिलने नहीं दूंगी। Sayuri बहुत ज़्यादा अपसेट होती है और वो डायरी ढूंढ रही होती है जहाँ पर डायरी ढूंढ रही होती है जहाँ पर वो नोट्स बनाती है और वो सोचती है कि मैं Vikrant का जो टॉर्चर है उसको नोट डाउन करूँगी ताकि मुझे और कुकू की मदर को जस्टिस मिल पाए। तभी यहाँ पर जो Vikrant है मैं देखेगी Sayuri के Vikrant आ रहा है, वो जल्दी।